कि कल्पना की उपज मातर है और इसका किसी भी व्यक्ति विशेज या स्थान से कोई समझाई ओ्यक्ति विशे shifts के भी विशेजज तरिश नहीं है और इसका है और में आर बालोग के अोलोग कहते है और अहांड़ा मगास गोलोग क्यों से नहीं देते है और इसका के बालोग की विशेज़ के ईब दूर रवार के लिएके स suck. खर गुछ जो एक आप वाओनां लुछ भाओाएप मेजय तोगनी तिक है भाँएब नह्तलत रिल कर दो दो दोगकी अपका एड़ कि एक अगएजी तो प्रेशा है वस्तलत दो एक एक आई पोलुछ जडत कर दे में दोगकी कि जड़िक है पार खड़ जडर से लुछ दोग है जो है पैठीयल चंग स्पाटीा सिर्पाइर भंत्रूल बहुत है इतनाव क्वा काईरी एम्बूलेंस कुटे है तरीका पाउचाने के बाद आएकी अम्बूलेंस किदर एम्बूलेंस फोन किया की नहीं वापस फोन कोरो साब फोन कर दिया था अब एक खास खबर आज सवेरे ही एक अज्यात विदेशी महिला को अर्ध नगनवस्था में पाया गया जहां तक हमें खबर मिली है इस महिला का बलातकार हुआ है और अब इसे सिविल लाइफ होस्पितल ने जाया गया है हमारे सम्वार्दाता निलेज जहा की ये रिपोर्ट है काई रहे नानिया माते खल इसका क्या गया रहे मैंने आज का नियुस देखा तुने नहीं क्यों क्या हुआ अरे कुछ बोलेगा अब इदर मैं समझ नहीं रहा है अब एक कुत्रया बोला था ना तुछको उसको ठिकाने लगाने का बच गई तेरी ओ अम्मा अब लग गई अब निकलेगी हम लोगों की अर्ती साला बुरा फसारे तेरे पे भरोसा करके अरे भाव भाव मैंने तो दिया था रहे इंजक्शन अरे चुप साला जब देखो तब पक पाक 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 कर तेरे ता अरे भाव कैसे बच गई ये साली अंग्रेजन मेरी बात कान खोल कर सुनना नहीं पता लगाओ कहा है और ठीकाने पोचा दे नहीं तो मैं तेर को ठोक दालूँगा समझा अरे भाव तुझे तो मालूम है मैं जो भी काम करने जाता हूं साला उल्टा हो जाता है भाव भाव सुनना एक काम करते हैं तो काका से बात कर वो जरूर कोई दास्ता निकालेंगे जब कि बाबा खुदे चल रख फोन मैं बात करता है बाबा से बाबा फोन उटा मक्या कितनी बार बोला काम के वक्त कुछ नहीं मंगता है अरे अरे बाबा बाबा बहुत बहुत अरजेटे बाबा दो मिरड़ करने बाबा बहुत सिरस वह अरजेटे बाबा फोन रख शेट शेट खाल अरे भाबा बाबा बाबा पहर करते हैं तक कित था समय देवर्चा करते हैं यह षड़का करते हिए तुने पीकर इसके? नंदू, मैं सच कह रही हूँ, अगली बार तुने असी हरकती ना तो तेरे पिछाने दो अरे क्या जाने दो? यह यह सदी सावीत्री बन के भारत रतन मिलने वाला है तुझे तुझे, क्या हो गया है तुझे? अगली बार इसने बेवज़ा तेरे ओपर हाथ उठाया ना तो उठा जाड़ू और उतार इसकी आर्थी मैं दिखती हूँ जा डॉक्टर के पास जा और वो दीदी को मेरा नाम ले लेना अच्छा ठीक है उनको दिखागे घर जाना और तु चिंता मत कर मैं हूँ तु यही खड़ा रहेगा हां लेके जा उसे और नंदू एक बात सुन ले तु अगली बार तु नहीं हरकत की ना तु मैं तु ज़िए अज के बाद कभी नहीं करेंगे मैडम जी अज के बाद अपने बीवी को कभी नहीं मारेंगे चल जा कि मैडम जी आपने तो लाफा ही लगा दियो लाफा के बखेर समझते एं क्या यह साले कि इसको जो भाशा आती है ना उसी बहता में समझाना चाहिए अरे वालियंग बं करो यार वॉलियुम बं करो सरा अण जाए यह चाहिए लिए इस महिला का बलातकार हुआ है और अभी से सिविल लाइफ हॉस्पिटल लेगाया है अब जहां देखो रिप सल्टीवी खोलो तो रहे पेपर देखो तो रहे हाँ तहरवानित की काट डालना चाहिए नहीं अरे मैडम जी यह क्या वोल दिया क्या क्या गलत क्या बोला वही चाह तुने सुना सुनी काम कर यह देख सिविल हॉस्पिटल में अद्मिटर है तुम आज़ा ची हॉस्पिटल जाओ इसके बारे में पता कर वी मस हैल्प कुछ करना चाहिए उसके लिए तो अभी जाओ या एक गंटे लाद अभी सोनी अभी र अभी इतनी गर्मी है तो नीम प्याकर नीम ठंडा हो जाएगा क्या जरूरती रेप करने की लड़कियों को छोड़ता नहीं अब क्या अपने बाप की वजाएगा ये अपोजिशन वाले एक मौकी की फिराक में है समझा क्यों मेरी बनी बनाई इज़त खाक में मिला रहा है देरों लड़कियां स्वागरात मनाने के लिए पकड़ता मना लेता आग बजा लेता अब उठा नीचे कभी कभी तो लगता है कि तू मेरी अलाद भी है या नहीं अब उठा नीचे कर सोच इने दे कुछ निचे हलो कमिशनर जोशी बोल रहा हूं नमस्कार सर सर कुछ काम था तो बुला लिया होता जी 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 सर सर आप बिल्कुल बेफ़कर रही है मैं खुद देखता हूं एक गंटा और कोई केस आएगा नहीं तो अच्छा है पांचो तो आप पर एक मिनिड़ा अलो इंस्पेक्टर वाग लें या वाग लें तेरे एरिये में जो फॉर्णर लड़की का रेप केस आया ना उसे उल्टा को मातलब अरे मिनिस्टर जोशी के लड़का प्रूव यह हो कि यहां फ्लेश ट्रिडें के लिए आई है जाना चाथ फोन रख जाइन सर नमस्ते ताइट अली पनवधी जाएला रितू नमस्ते तीब चोटु का तिरा अंधर सो रहा है जाएला इसा पटिल यह सर यह दिमाग चाटने वाले दिमक आ रही है समाज का बोजा खंदे पर उठाए कुट्टे से भी तेज नाके इसकी तो एक काम कर इसका समाज का बोजा खंदे से में उतारू बिच में आके टपकना और बोलना बड़े साबने बुलाया गड़े तुला यह सर निक नमस्ते नमस्ते कैसे हैं आप आज किसके बैंड बजाने आई हो आप तो जानते ही हैं वागली जी बैंड तो हम जूटकी बजाते हैं हमीशा सच को तो गले लगाते हैं आपने हमें गले कभी नहीं लगा लिया उस दिन हलक से कुछ नीचे उत्रेगा नहीं सांस लेना दुश्वार हो जाएगा का मुद्य की बात करते हैं यह आपकी अरिया में क्या चल रहा है मतलब खुले आम ऐसे लड़कियों को अगवा कर लिया जाता है बलतकार होता है कच्रे की पेटी के पास भेंग दिया जाता है मतलब सत्या जी आप तो टीवी निउस के एंकर की तरह धाड़ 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 बोले जा रही हो हमरी कुछ सुनेंगे जी सुनाइगे यह प्रोस्टुटिशन का मामला है यह बलतकार ही नहीं यह लड़की अपनी मर्जी से दुसरों को खूश करती है यह इसका धंड़ा है हमरे आपके इलाके में तो आए दिन इतनी घटनाए होती रहती है इतनी फुर्ती तो आज तक अभी नहीं दिखाया आप लोगों ने यह कमिशनर इतनी दिल्चस्पी क्यों ले रहे है इस केस में अजी बात कर रही है इस केस में दो-दो एंबसी इन वाल्ड और आप कह रही है क कि कमिशनर क्यों दिल्चस्पी ले रहा है मिनिस्टर जोशी क्यों दिल्चस्पी ले रहा है तो यह लड़की मतलब गई किसके साथ थी यह मिनिस्टर के लड़की के साथ और भांजे के साथ कि अइसा गो काय बोलो मी मतलब ऐसा सुनने में आया है कि सत्या जी मैं आपको पल-पल की खबर देता रहो यह लड़की कहा गई थी किसके साथ सोई थी किसके साथ दारू पी रहे थी बोलाना वो धंदा कर रहे थी हम तो मतलब लड़की का बयान तो आप लोग लेए चुके होंगे होश में आने दो पता नहीं कौन-कौन से ड्रक्स लेके बैठी है लेकिन आपको बड़े साब बुला रहे को मैं आ रहा हूं कि सत्या जी होश में आने दो बैयान भी लेंगे हम हलो हां सत्या बो लो हां दददा जी मैं आपसे मिलने आघयू एक जरूरी केस है एक विदेशी लड़की का बलातकार हुआ है मिनिस्टर जोशी के भांजी और बेटे informal हैं इसलिए मैं चाहरी हूँ कि एक बार मैं आपसे मिर्सें के लॉन डे इन वोलम है सत्या तुम्हें काम करो किसी दूसरे वकिल को देख लो प्लीज हलो जट्राजी बेब हरे यह क्या कर रहे है अरे तहीं अच्छा हो गया आप आगए एक्तम येडी है यह लड़की जिस तरीके से भीख कर रहे हैं अरे बट क्या हुआ है अरे चीजे फेक के मारे है ठीक है मतलब यहां है ना चास हां सुनो थोड़ा संभल के ताई कुछ भी फेक के मारे गी यह अरे है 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 माया है माया तिस सथया शौड़ा माया व – अ व अ हाँ हalter क्या whenever I do not want to talk about anything right now यहाँ न शौड़ mind सबदेश्यो र dal pagar सब्देश्यो को अ मया, मया if you just allow me I okay fine I'm leaving I just thought I'll let you know that those guys they're preparing a case against you right now they want to prove that you're a prostitute and I just received this information so I thought I must share it with you I'm leaving wait Yup. Maya. Look I. I know how it feels I understand. I.... I have been a victim myself. I have been a victim myself. I know how it feels. But believe me all this people's sympathy. This is just transitory. What stays with you is your own battle, your own fight Now that you have to part out every single day, day-in dayout And I want to help you fight that fight Will you help me? Okay I trust you Thank you Maya I won't let you down phases multiplied, grandpa ददाजी, I'm sorry, यह क्या हो गया आप नहीं चेहिए भाहिया, आप आप केस क्यों नहीं लड़ेंगे हमारा, देखो सत्या बाल की खाल निकालने से कोई फाइदा नहीं है, छोटे मोटे केस में लड़ लिया करता था, लेकिन यह तो वैसे ही है जैसे हाथी और चीटी के लड़ जन लोगों के खिलाब तुम यह केस लड़ने के लिए बोल रही हो, जानती हो कौन है वो, यह ताकतवर ही नहीं बलकि ताकत के आका है, तो, हामें जानता हूँ के उस बिदेशी लड़की के साथ भलतकार हुआ है, जुल्म हुआ है, लेकिन यह भी तो देख, लॉंडे किस ताटिया प्रीज। सत्या, जर्शल तुम्हें वकील नहीं, बलीका बकला चाहिए, वरसवा में एक पावभाजी की दुकान है क्या? किसी से भी पूछले है किसी से भी पूछ लेना, सीतापती शुकला- सीतापती शुकला के बारे मैं यहां लेकिन सठिया कहें तद्दाजी यह पावपाशी वाला बीच में कहा से आ गया ताई एक भार कोली वाड़ा चल के तो देखते है ना सुनी तू भी ना चल वो सामने देखे पबबद अड़ाकसा यह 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 तो नहीं और तो कोई देखने रहा है चलो इसी को पुछ लिए अरे अरे इसे कोई पावभाजी को नाम रखता है यह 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 बाई साव एक्स्क्यूज मी सीतापती शुकला से मिलना था यह ए मोटे रेडियो एक तरफ रखना पाड़े साल जब तेको तब यह रेडियो चमगाला के जैसे थान पचेक ची नमस्ते सीतापती जिया क्या मरियल जेंस बोन आज प्लेट साप ओपाईगी होगी होगी से यल्दी दो तेखिए आपसे कुछ बात करनी थी क्या बात हो सकती है देखिए माडम धंदे का टाइम है भी टाइम खोटी नहीं करो पाव भाजी खानी यह तो खाओ नहीं तो निकले आप कैसे बात करूं इससे मैं ग्याओ भाईसाब क्याओ जरा इससे बताएंगे आपके भाईसाब है क्या चीज चीज नहीं है अजूबा है अजूबा यह जरा रेट्यू और यह बताएंगे कि यह क्या है दफा 302 420 RTI जो क्या है पेशे से जनाब वकीर है अच्छा और इमांडारी की साइकल पे हो गेए अब इमांडारी की साइकल पेडल तो नहीं हो था है तो हमाँ चल जिये पीछे से साइकल को धक्का लगा है अब बल यह है कि पेशे से हम है जूनियर लायर यह रेडियो स्टेशन विदर्या तड़की देखे नहीं लगे उसको FM सुनाने ओडर दो जए एत्त बड़की बढ़े शाले बढ़की आप हालो सीता पती मैं चाहती हूँ कि आप एक विदेशी लड़की का केस लड़े मिनिस्टर जोशी के बेटे और भांजी ने मिलके उसका बलातकार किया है देखिए मैं चानती हूँ आपके बारे में आप भीने अमीना विगाम का केस लड़ा था हो गया मुझे किसी केस में कोई इंट्रेस्ट नहीं है मैडम आप से निवेदन है कि आप मेरा पीछा करना बंद करें एक मिनिटा प्लीज मेरी बाप चीता पदी पागल हो गया क्या है चालीज रुपया किलो इतना महेंगा अगर आप हमसे वही बात करने आई है जो आप कल करने आई थी तो हमारा जवाब भी यह जो कल था आप खामका एक शरीफ आदमी का पीचा करके उसको परेशान कर रही है हमारी दुकान पे आगए अब चली आए हम आपके उपर इव टीजिंग का मुकदमा दायर कर देंगे दफ़ा 294 के तहता आप छे मैने के लिए अंदर जाएंगे यह लो हो गया मैं तो सिर्फ कांदा खरीदने आई थी चल सोनी आगे से लेते हैं यहां तो सबजी भी नहीं खरीच सकते हैं बात को लो दो या वैसे मुझे पता है कि यह केस तो तुम ही लड़ने वादी है सुनीए सौ्वरी तुमसे बात करनी थे मगर मुझे नहीं करनी मैं आप से कह चुक हूं कि मुझे इस केस में बिलकुल इंटरेस्ट नहीं है लोग तुमें इंटरेस्ट नहीं है स्केस में ना सही जेस्टीस में भूं नहीं है है अगर मेले तो तुमने तैय कर लिया कि जेस्टीस मिलेगी नहीं चाहे कोई भी केस हो लोग तुमने अमीना वेगम का केस हैंडल किया है मैं जानती हो लेकिश सी प्यांती ओर उस लड़की बाप ने भरी अदालत में चंद और तुमने क्या किया तुम्हें केस हार गए और तुमने अपने हाथ धो ली तुमने तैय कर लिया कि जहां पैसा है पावर है वहां जस्टिस तो है नहीं राइट तुमने कभी सोचा है कि उसके बात भी नजाने कितनी लाखों अमीनाए हैं हमारे देश में जो आज भी देने के लिए तैयार है क्योंकि वह जानती है कि न्याय दिलाने वाला तो कोई है नहीं और यह वहशी दरिंदे यह दिन बर दिन हावी हो दे रहे हैं यह चाहोगे ना तुम प्लीज मेरी बात पर ध्यान दो खुदा नखास्ता इनवे से कोई एक अदमीना तुमारी आज़त नहीं हो सकता है कल दस बजे मिलता हूं मैं थैंक यूट भी जूना पड़ेगा कहा है मैं चलती हूं दस बजे कल यह पांडे अब है मोटे साले अप उनकी वोली बंदोग की वोली पिचरव पांडे अभाग पांडे और चल रहा है पिचरव पांडे जहां पर आप की फर्माहिश के गाने होते हैं आपकी बाते होती हैं तो चले से एक समें हम से कौन बात करना चाहता है कर से गान सšeनना चाहता है हरो भाइजा क्या यह रेडियो क्या लग रहा है पूलिया अवी नहीं मतलब भी महीं यह सब शुनेंगे यह सब आप angular आरे भया, आप रेडियो में का कर रहे है? मैं कब जे संदास में बैठाओ, महेंडिया, आणी लेकर रहे हूं अठे! अठे! मत हुए सर, चार शिट दाखिल हो चुकी है, एक घंटे के अंदर वो लड़की सलाखों के पीछे होगी, बाग ले, याच सर, जाओ, अब उन्ने क्या बोला था भाव, टेंशन भिलकुल नहीं लेने का है, यहलो बिस्किट खाओ, खाओ, कमिशनर, अब अबत है, लग एझा रफ, जब लेने, जिए यहाँ, आजिए मैं कि तुम्हे था पहतना है, नहीं मतलब है, पहतना है। वाकालत करता तायान में, अचामत तोड़ी करता तायान अचेला गूरू ताया चेला अचेला Hello We have come to meet Maya Ishida Yes, come Thanks यू सित है, यू झाल हूं यू सितापती थे बैटो अभी तुमेसे कन्वेंस करना है कि वो हलो मया है मया है, हूर यू है यू सितापती जह वो यूल वी वे फ़िव देखिए ग्रेंग उच्षर वह अपन वह फैसा म्या विल आस्योंटे इंग पुल अपन है इससे इंग अब फिस्योंट की अप्राइब अवायदिन अविल वा लो चौक अपन अपना है और माय आस्टे अवा-प्राइब नहीं I know it's going to be difficult. I told you I have gone through it myself, I understand. But please Maya, we can't do anything if you don't cooperate. I was performing that night. And I don't know even when these guys came there. स्टाल रिटना श्राशत। मेरा सूफी इश्ग है माहिया मेरे उसम से त्रमेकता है हाँ मेरे रूप पुछ आंदेता रस्ता है मेहका मुश्क है माहिया मेरा सूफी इश्क है माहिया एै अलाई सुन्ना तो मुझे ये दिला दे मेरा सूफ़ी इश्क है माहिया अप़्णा करें क्या पून्च इदर बेटे वहत ओत्यच्यमा आई इंगलीश मद्य बोला आगे लागे लागे अ..I..sit with you? yes it's not my bar sit where you like thank you शेटी, इस अधिर इस अधिर इस अधिर इधर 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 ले अभी ले थाँ ए गंश्यां कोई चीज की कभी नहीं चीज़ नहीं चीज़ जल निकल सर इस अधिर लाइटम हो न वह दो प्लेट लेगिया और साथ में एक फाइन विस्की ओन दरॉक्स सवाण में थेगेज़ आटूर नहीं चाल भूठी लाइटू न। वर्टूर ररोटम इस विसकी नहीं कि्विस्की विस्की थाए नहीं में फूठी, तो कि यह नो वा दिख विसकी नहीं है माया त Dlatego वारे विठला तेरी माया मुवार्ण जोषी संपूनियमिंश्टर शरण जोषी अचर जोषी तो रहा जोड़ा समया तो माया अब्हा जाई वे है माया वारी माया जो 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 खेड़ा मेरे दिल को तेरा अंग भाया वतर री आप रही आप प्रेइव आप प्रेश दिया? जो अगा जो एकार आपए जो अगार यू मेश पाटी इन मावा बंगलोग़ग़़गे? no thanks, I am not that kind of girl what did you say? जमायला वो वो अज़ी करने पड़ेगी oh I am sorry sorry it's okay you are actually funny guy cheers cheers Maya ji मैं ज़ने च्ट्रवा what does that mean? मैं कि अट्राइ क्या बोलते उसको you are MUST MUST मैं yeah and what does it mean? जमायला क्या बोलते उसको you are beautiful एक नमब्र aintemn जगाश I am beautiful thank you you really funny I like that very good one more drink let's take a drink one drink it's very late and I need to go now what happened it's okay child I will take you don't worry ensuite don't worry don't worry फड्स भाफ टूल है उसमेंगी संखर जब साहर इस सब्सक्राइब अब्सक्राइब अबत एक अप्राइब अबत एक अबत जब अप्राइब आधा यजिब लगात वह बंटों कि अबत जब वह बोगाता है मिसमया मया जौंसन कि चल आरे साथ याव तो कम वी तस जिस वन सेक्ड याव चार्ज क्या लगा राखा रहा अंडर इंप्मोरल ट्राफिकिकिंग आक्ट नाइटीन फिफ्टे सेक्स अरे पादिल याला कुटेतरी बगितल है यह सब वरस्वात पाव भाजी वाला यह तुछ अपनी तो बहुत वाकिल यहाँ वाकिल साब मैडम को बताओ क्या पावबाजी करते करते भूल गया वाकालत है इसकी जरूरुत नहीं है वागले साब यह अन्टीसिपेटरी बेल के पेपर से वाह वेरी गुड़ वेरी फास्ता है इंस्पेक्टर इस अलाए आए मैं वीग्ड़ुफव अजित वीग्ड़ुफ़ यह प्रस्ति पुल निए पुल थास्ताइब वाकिल रहा है मैं यह वाज़ुफ़ जएको जैसे उपार दर्ज होती है वैसे ही कारवाई होती है वाकिल साब मान लिया है पहले बाल मैं चक्का शेर कितने भी दिन चुप रहा है भागले साब, शिकार करना नहीं बूलता है, तो इंस्पेक्टर भागले, अब भी भागले, चलो. जमाना बदल गया है सर, उस लड़की का मेडिकल चेक अप हो चुका है, ये जोशी और ये पाटिल, दोनों का ठपा लग चुका है, पता दो लग ही जाएगा, खेर ये सावा मुझ पे छोड़ देजिये, मैं समाल लूँगा, वैसे ये बताइए कि अपने लिए केस लड़ ये सत्या, सत्या, मुझे कोई फर्क नी पड़ता समझा, होन लगा उसको, मुथ्टु को, हाँ बबा, मुथ्टु, मक्या, बाबा बात करना चाहता है, मुथ्टु जोशी बोल रहा हूं, Mr. मुथ्टु, प्लीस स्टार्ट थे प्रसीदिंग्स पर तोड़े, मैलाड, मैरा मुथ्टु, मकरन जोशी और नाना पाथिल पे इल्जाम है कि उनोने इस वाइदेशी लड़की पे बालातकार किया है, इस, क्या नम इसका? Sir, Maya. Ms. Maya को, क्रास एग्जामिनेशन के लिए वाइटमिस बॉलाना चाहिगा. Permission granted. Thank you. Miss Maya, so do you remember who was the first one who raped you between those two sitting there? No. I was drugged. I was semi-conscious the whole time. May I ask the second question, sir? Can you tell me where did you meet my client? I was at the bar after my performance. Makarang Joshi. He came to me and wanted me to join to have a drink with me. I didn't suspect anything. Because they are good people, why will she suspect, sir? No, that's lie. In fact, she gave the signal. No, that's lie. Of course. In fact, sir, I think they did not force her. She, she enticed them. She kind of gave signal. Smiling. All that, sir. Wasn't it some kind of inviting? Objection, your honor. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. The truth. The truth. Yes, sir. The truth. The truth. The truth. जब यही सवाद मैंने मुथ्व स्वामी जी से उनकी पत्नी के बारे में किया तो बेहुदा हो गया लेकिन वो यही सवाल मेरी क्लाइंट के साथ बार बार गर रहा है उसका क्या किसी महीला का किसी पुरुष के साथ मुस्कुरा कर बात करना उसके दुश्चरित होने का प्रमाण नहीं है कि मेरी क्लाइंट माया ने मकरंद जोशी और नाना बाटिल को खुद ओफर दिया साथ में चलने के लिए पॉइंट नोटे थैंक यू यू मेंगो मिस माया मैं देशी अड़ा बार का वाइटर को बुलाना चाहता हूँ उससे पाई तो चलेगा कि मैडम का मिस माया का मैरा क्राइन के साथ कैसे रिष्टत था इजाज़त है गांचाम उस मैडम को तुम देखा यह साब यह मैं यह तो पहली बार में उस राद बार में लेखा था दास प्रॉबंस के आई थी सबसे बड़ी शचंज के बाते कर रही थी और हमारे मक्या साब से तो एक्दम चिपक-चिपक के बाते कर रही थी है और तो और शहाब दोनों एक हंटे के बास साथ में निकले तुम जा सकता हूं तूम जा सकता हूं ताटसल यह रहान है ताटस रूंग, इस बुल्षिट, इस मैं इस टाकिंग रविष, he is a liar order please मैं इसका प्लीज निकले नहीं प्रेट होगा है वर्स्फरली साथ अध माइ तेबल, I guess I just wanted to be nice, since I know that I'm an outsider. Is it wrong that I was just trying to be nice? Your Honor, you may go. Your Honor, गंशाम के मुताविक अधी मेरी क्लाइंट मया, Makranda Joshi और नाना पाटल के साथ अपनी मर्जी से गई है, तो CCTV में ये फुटेज हमें मिल जाएगे, तो क्या पुलिस डिपार्टमेंट ने वो CCTV फुटेज बरामत की है? मैं चाहता हूँ कि इस केस के इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को यहां बुलाया जाएगे. इजाज़त हूँ. Thank you. आप इस केस के चीफ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं? जी सर. तो जो CCTV कैमरा फुटेज है, वो आपने बरामत किया है? हाँ सर. CCTV फुटेज तो बरामत किया है, लेकिन सर आपको तो मालूम है, बार के अंदर के CCTV फुटेज में दुआ होता है, रोष्टी कम होती है, तो ठीक तरह से कुछ खास दिखाई नहीं दिया. लेकिन ये लोग सुरक्षा की दृष्टी से में गेट के ऊपर एंट्रेंस पे भी CCTV कैमरे लगाते हैं. हाँ. उसकी फुटेज तो बरामत किया होगी आपने? सरो, क्या है, बाहर का जो CCTV था वो चल नहीं रहा था, एक दिन पहले ही खराब होगा था, अच्छा, कितना अनुकूल सब कुछ बना दिया गया है, अंदर के CCTV कैमरे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि वहां दे रहा है, बहुत सारा दुआ है, और बाहर का CCTV कैमर यौर ओनर, एक दिन पहले ही खराब हो गया, यौर ओनर, सबसे पहले तो ऐसे किसी भी बार का लाइसिंस रद्द कर देना चाहिए, जो सुरक्षा के नेमों के प्रती लापरवाई बरता है, अदालत पुलिस को आदेश देती है कि इस मामले की पूरी चानबीन करें, और अ देन क्यों आदेती मायको, करास एक्सामेशन कलिवा एक उज भरमंड़को पूरी में plot पले हूपराई के के लिए विए ने चाहिए, मैयको, क्यों है की ने लिए मायक要 एकानगाई क्यों है क्यों हो जी करास एक्सा इसान किक द्दोत? क्यों हूं हूद ड right? मैयका य.. क्यो एक कोई शरीव घर का लड़की तो आइसा अनर्वेर नहीं पहनता है। यह पहनता है। मैंने तो देखा है सिर्फ आंग्रेजी पिच्चर में देखा है। लास्ट ट्वाइंटी यह आम मारे टु माइड वाइब ने कभी आइसा कोई अनर्वेर नहीं पहनता है। यह अनर्वेर पहनता है। डंदे वाली अपना क्लाइन को रिजा सके लुबा सके मज़ा कर सके। बात समझ में नी आता की राइप कभक ऐसा लुंगरी असा लुंग डूंगरी। सर लॉंजुरी लोुँडूँरी सर। ऐसा लॉंजुरी क्यों पहना। इस वर अभ्य दोह अजए भी सुद्धरव मेंद सुद्धर आप कमाल जो एड आप वकीलों के बाबार आप आप इन्सान करत्र पता देते हैं मिस्टर शुक्ला प्लीज एक नियायत ही व्यक्तिके सवाल करना चाहता हूं अगर उनको एतराज नहीं हो तो पूछ सकते हैं सर आप कौन सी चट्डी मेरा मेरा मतलर है इनर्वेर पहनते हैं राक पर इसका इससे क्या लना दना वह राक उसमें जो एड दिखाया जाता है जिसमें लड़के के पूरे शरीर के उपा लिपस्टिक के निशान है तो कुछ आपकी भी वैसी हालत होती होगी एंडर्वेर पहन के यह कहें कि जब भी आप चट्डी पहनते हैं तो आपकी वी उस लड़के के जैसे दूसरी महिलाओं कुछ करने की इच्छा होता है जैसे आपकी चड़ी से आपके चरित्र का पता नहीं चलता वैसे ही किसी लड़की के इनर्वेर से उसके चरित्र का पता नहीं चलता है यदि मुद्धु स्वामी की रायमान ली जाए तो संसार भर की वो सारी कंपनियां जो महिलाओं के बढ़ावा दे रही है ना मुद्धु स्वामी की ये राय यदि उन कंपनियों के कानों तक पहुच जाए तो विश्वास कीजिए ये सारी कंपनियां मिलकर इनको उपर ऐसा मानहानी का दावा ठोकेंगी कि मुद्धु स्वामी की चड़ी उतर जाएगी और ये अपने लिए एक अदध चड़ी खरीदे के काबिल नहीं मचेंगे और प्लीज ये कहते हैं कि इन्हों ने ऐसे इनर वेर सिर्फ अंग्रेजी फिल्मों में देखें यॉर अनर ऐसी कौन सी फिल्म है जिसमें सारे के सारे करदार पूरी फिल्म में सिर्फ चड़ी पहन के गूम रहे हैं कि कि मेरे 20 साल की वैवाहिक जीवन में 20 यह सर याइस थैंक्यू मेरी पत्नी ने आज तक ऐसा इनर वेर नहीं पैना अरी आपका व्यक्तिकत मामला इसका इस के से कोई तालुक नहीं है लॉंजीरी से किसी लड़की के ऊपर लांचल लगाना ये कुछ और नहीं इनकी विक्रत प्रमाल है जो चंडी के अधार किसके जर्थ का अगलब कर रहा है वाइक्रत पर वर्टिट सिख गिरा हुआ नेम्न नीच्छ silence silence your honor मान लेता है के Miss Maya belly dancer मतलब hotel or rice student में अधि नंगी नाच्छी यह I object your honor belly dancing is the form of one it's not prostitution for God's sake मैं दावे से कहता है कि यह इनर्वेर पहने वाली दंदे वाली यह she's a prostitute no I'm not a prostitute I am foreigner in your country but I'm not a prostitute how dare you call me that how dare you call me that how dare you call me that this guy raped me here in your country please may you call me a prostitute order please your honor मैं मकरंद जोशी और नाना पाठिल से कुछ सवाल करना चाहता हूं उने कट घरे में बुलाये जाए इजाज़त है यह लॉंजरी आपकी गाड़ी से बरामत हुए हाँ वहां कैसे पहुँची है वहां कैसे पहुची है पहुच गई होगी पहुच गई यह अरॉनर मैं बताता हूं कि यह लॉंजरी वहां कैसे पहुची मकरंद जोशी और नाना पाटिल ने देशी अडबार के अंदर से नशे की हालत में माया को अगवा किये थी यह जूटे उस रात यह इतनी पीयली थी कि पूचो मत और ना जाने क्या-क्या इंजेक्शन भी ले रही थी जच साब आप इसकी यह भुली बाली शकल पर मज जाना एक नंबर की नशेडी यह हम इसे हाइवे ले गए और हमारा काम खतम होने के बाद हमने इसे छोड़ दिया क्या खतम होने के बाद काम खतम करने के बाद हमने इसे छोड़ दिया काम खतम मतलब कौन सा काम हमारा काम मतलब सेक्स जैसे आप बोलो तो आपने उसको पैसा दिया था कितना अरे किती दिले होते रहे याद नहीं बाव कितना दिया था के नहीं दिया था हां नहीं दिया था पक्का नहीं दिया था नहीं दिया था मतलब सेक्स करने के बाद आपने माया को पैसा नहीं दिय अरे किती बाड़ा बोलू, नई दिया, नई दिया, नई दिया पॉइंट टू भी नोटिड मैलॉट इन्होंने सेक्स करने के बाद माया को पैसे नहीं दिये इससे दो बाते क्लियर होती है एक, माया वहष्या नहीं है क्योंकि पैसों का आदान प्रदान नहीं हुआ दो इन्होंने खुद अपने मूँ से ये बात सुईकार की कि इन्होंने माया के साथ सेक्स किया नशे की हालत में माया के साथ जबरदस्ती की दो दिनों तक उसको बंधक बना कर रखा और फिर मरने के लिए सड़क पर छोड़ दिया ये इस बात का प्रमाण है कि ये रेपिस्ट है क्योंकि इनके साथ सहवास करने में माया की कोई मर्जी नहीं थी इन्होंने माया को सेक्स के इरादे से देशी अड़बार से उठाया योर आनर मायरा काबिल दोस्तो मायरा क्लाइन को राइपिस बोल दिया लेकिन जरह ये माईडिकल रिपोर्ट आप देख लेंगे जब ये मिस माया सड़क पर पाए गे थे उनका बाड़ी में कोकेन था हाँ मैं मानता हूं कि उसके खून में ड्रग्स मिली और इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि जो खूद ही ड्रग्स में थी वो कैसे बोल सकती है कि शी वास राइप्ट बिल्कुल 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 मैं मानता हूं योर आनर के माया के खून में बहुत मात्रा में ड्रग्स पाया गया लेकिन ज़रा देखिए एक अकेली बेचारी निहत्ती लड़की ही और दो गबरू जवान अगर जबरदस्ती उसको ड्रग्स के इंजेक्शन लगा दें तो वो क्या कर सकती है योर आनर मैं अदालत से दर्ख्वास करूँगा कि मुझे कुछ वक्त की मौलत दी जाए अधालत पूलिस को आदेश देती है कि इस के से समबंदित जितने भी सवुथ हैं वो अगली हेरिंग में पेश कियेज़ारे अधालत पूलिस को ये भी आदेश देती है कि इन दोनों ακ YOU के कों की चार्च की जए ताकि ये पता चल सके कि ये लोग कि अबिच्वल रग यूजर्स है या नहीं थांक यूट इस अच्छा कर रहे हो और थ्वड़ा समालों को सम्झाव गदों को कर लेंगा कि अरे मुट्व सब्सक्राइब अरे मुट्व सब्सक्राइब अरे कमीशनर से बात कर लेगा तुम करता है डिफिनिटली हाँ चलो पुल्लू की तरह आखे फ़ड़ के क्या देख रहा है सोच रहे है तैरा क्लाइन को आज नंगा किया कोट में नाइक्स टाइरिंग में तेरा चट्टी उतारेगा बारा बरी कोट में दस जनम लेगा ना तब भी यह नहीं कर पाएगा मा कसम अगर कोट की हीरिंग नहीं चल रही होती न तो नंगा करके मैं तो जे सडक पे दोड़ा दोड़ा के मारता है जाने दे मुत्तु जाने दे किसी आनी बिल्ली आई है खुजाने काका पंबा नोचने आ वोई वोई गरिबों के जॉली एलेल भी निकलना पतली गली से यह खाएगा फटके बेटा पड़ेगी तेरे को पका लड़कियों के साथ आई याशी यही तेरी कमजोरी है ना थे काला कोट सुन मेरी और एकमजोरी है मेरा घुसा मेरा आक्रोश बचके रहना तू बेटा मैं तो बचके रहूंगा लेकिन तू अपने गुस्ते से बचके रहना भगवान कृष्णे गीता में कहा है कि क्रोधाद भवती सम्मोहा सम्मोहात इस्मृती विप्रमा इस्मृती ध्वन्षान बुद्धिनाशो बुद्धिनाशाय रणश्यति बुद्धिकनाश्वाय समझा नए तू दू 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 अलस्ताइम अंप्राइस को बोले यार इसको कुछ तू बताए बना इविदेंस के हमें किसा आर जाएंगे Maya, he's right. We really can't do anything without evidence and please try and remember at least something. Maybe at least where they kept you? I don't remember what happened. They took me into a car. अब लोग में? अविद रुदे की दूदेश्टावक, भाई तन दूदेश्टावक, झाल दूदेश्टावक में यूदेश्यतिकनाइं कि चुट्टा सा काम नहीं कर सकता है मेरा चुट्टु भाई क्या कर रहा है क्या मेरी ले마 जाओंग पहले कि अ लुख नुख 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 अचर भार वोच्छ सबस्थली ही अँए। मैं रेतार ही लुपट आए यहां आए चाहा पॉसा ए और आए जो गवासे जन्हान को साए अबेगा जो और आहां आ आए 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 जो आए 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 एफ जब जब आप वार्चाण जब विए जब शुट्ट को झाल तो एफ यह जब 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 लेकन कॉंस अ चानल तो बिछाया है यह जाल तो भुछाया है थेखो मशली कप पकड मे आती है कुत्रिया मेरा बात कान खुल के सुन जो बोला है वो करने का अड़ी उम्हा देख उम्हा रशूर का नाट्टी तू रखते हैं चल प्रणाम भाईयागी आप आंडे बोलो उच्छे शुना मकरंध है ना मक्या तुम लोगों से समलती नहीं यहां के काम है बड़ी फूरती सकार वो का है ना भाईयाजी, सब आपी का अशिरवाद है हम आके देते हैं स्पेशाल अशिरवाद आपी फोन रखो ची भाईयाजी ए लावरे इदर कित अबुगीडे अरे तो का करें साला थूबर से यह खुला टिखाए बाइठा है बढ़ाए किसका पीचा कर रहे है अगर पता चल जाया तो भाईगाड किसम कुले पेट्टी लाटे पड़ेगी कभी कुला टिखाए बाइठे पाईगे बढ़ा रहे है पाट करता है अर्ण जड़ी आगे अर्ण जड़ी आगे अच्छा वाटे अच्छा जड़ी आगे वो आरा में मग्या भी जाने अली अली आवरी आपकर दो लाओ डिस्पेकर मानाफ्मेंट कर दो जड़ी आगली बार सेजन ही अम्मा कसम अगर अगली बार वाना तो जिन्दा नी बचेगा तो हम हम हाँ भाई अड़ी जी जिया चल रहा था यहां बैट काम ताड रहे थे लग्टा अबू चाने वाला है किसी को शक तो नहीं होगा इसलिए हम यहां बाइट के चाय और सि अब आपने बोला है मतलब पिछले तीन गंटे से हम ताकि किसी को शक ना हो हुआ भाई कितना हिजाब हुआ इनका दूई पार्केट सिग्रेट और तीष्ठो चाय थाई सुर्प्य सिग्रेट वा और डेड़ सेग चाय टोटल चाह सुर्पिया तुम थाई सुर्प्य की सि लौट के तुम यहीं आएंगे मेरे पास चाय पर लावए तुम थाई तुम थाई तुम थाई तुम थाई D durante बेंगे में में थाई तुम थाई पाबू से छोड़ दोना... पाबू से छोड़ दोना... चाड़ी उतार... अरे मुड़ होगे है मेरा... पाबू जी आप जो गर रहे हैं वो गोर पाप है... और हम किईसी के बीबी हैं ए तपड लगां हूंगा इस हराम खूर को अभी मारा तो किस पिगड़ जाएगा तेरा पती मेरा गुलाम है और गुलाम की हर चीज मालिक की होती है पवस छोड़ दो ना, बहुत दर्द हो रहा है दर्द हो रहा है? बहुत दर्द हो रहा है यह दर्व में देखा जाती है दर्व क्या है अरे मेरा दिन्नु इधर बैटा है तु रो रहा है तु अरे तेरी बीवी क्या मस मैं मालूम है हां मसा दे दिया उसने तिल खुश कर दिया तेरा फिराओंगा मैं ठीक है चाल रखना उसका कि अब दुन है है कि अब बढूए कि अब आप तो मर चाहिए कि हो साब कहा चले आरें या और आप कोन है और किसे मिलना है और आपको अंदर आने किसमे दिए अरे ज्यादा फन फनाओ मों त्यार शांति रखो पता चल जायेगा तुमको इस जनम से मुक्ति चाहिए ने कि क्या बोल रहो साब आप मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा और साब मेरे साब लोकों को पता चल गया ना तो मेरी चमडी उदेड़ देंगे आप क्रिपपा करके बाहर जाए तो क्या फारक पड़ेगा तेरी चमडी तो बेश्रम है उसके अंदर बहने वाला खून भी बेश् अब बढ़े पंता है भी जब बखिया तेरी बीवी के साथ सो रहा था बलातकार कर रहा था तब और अधकर जैसे डेली इस पर बैठके रो रहा तो साब साब मेरे पती को क्यों मार रहे हो इसको कहते है और अधका प्यार ऐसे नीच आदमी को पिटता देख बचाने चलिया आदे तेरे कों सही कहा सायव ऐब साले आवे इंच रहें हमको अपनी जान की फिक्र नहीं नहीं अधिया लकिन डरते हैं तको यह आशे सब कि नहीं जाते हैं सभाव प्ताव क्यों लोग मत्याशित और यह सब कैसे जानते हैं कि आप पुलीस है साब वकील है वो हरामी मख्या और उसके भाई नाना के खिलाफ एक विदेशी लड़की के साथ बलातकार करने का केस चल रहा है अदालत पर है क्या तुम बता सकते हैं कि मख्या किसी विदेशी लड़की को लेके यहां आया था हा दो दिन तक वो गोरी में यहीं थी साब आदे वकत तो रोती रहती थी और आदे वकत सोती रहती थी कोनों कोनों इंजिक्षिन देते थे साब उसको और दो दिन तक बारी-बारी से उसकी इज़त लोटते रहे साब पर साब हम क्या कर सकते थे हम छोटे इंसान है साब कमजो प्रख्षा कर सकतो और मक्या से बदला भी ले सकता हुआ कैसे साफ ये बाद जो तुमने अभी मुझसे कही यहां पर इसी बात को अदालत में जैस साब के सामने कह देना ये मेरा बादा है कि मक्या और नाना जिंदगी भर काल कोटरी में सड़ेंगे जरूर साफ उन हरामजादों का खिलाप हम कोट में गवाई देंगे साफ हम भी चाते हैं हूँ कुट्टे की तरह जेल में सड़े साले साफ आप बताओ कब देनिया गवाई पक्का पक्का साफ पल्टोगे तो नहीं नहीं साफ अब तो ज्यान भी चली जाए ना तो भी नहीं पल्टेंगे साफ कि ठीक है कि दो दिन बाद अदालत में पेशी है ठीक क्या रावजे पहुंच जाना मैं इंतिजार करूंगा अरे भाईया अंदर से कहां से आ रहा हो सूसू करने गया था कोई प्रोब्लम है लेकिन अंदर कैसे घुजे अरे तेरे सामने तो गया था अंदा है क्या ओड़के थोड़ अरे कमाल का सुराग मिला है अरे बताता हूं ना याद मिलके बताता हूं तुम देशी अड़ा पोँचो तुरंद कैसा है घंशाम ठीव हूं सर पैचानों नहीं अरे कट में मिले तेरे अभी हूं पैचाना कितने पैसे लिए तुने जूटिकवाई देने के लिए क्या बोलने साआब होह अपने जो देखा वह भूत जूट थोड़ी ना बोला आधा किया मेने तेरे वारे में तेरी एक बेहन है न है कल को यह रामी तेरी बहन के बारे मैं है साथ आसा का रहें थो पैसे भगई या सालिग आदमी अपनी बहन की इजछट इजड़ दूसरे की लड़की को पाष्थ नहीं है, नेक्ण हो रहे अरे चोड़ो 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 यह क्या बोल रहा है गंचाम उन हरामियों में दमकी दीती मुझे और मेरी बैन मेरी जान है सर मैंने देगा था सर वो मगिया साब ने गोरी मायम के ड्रिंग में कुछ मिलाया था और उसको बेहोशी की आलत में लेके गये थे बस इतना जान तो सर भागे मजे कुछ नहीं बदा सर जो तु इधर बोल रहा है कोट में बोलेगा अगली तारीक पर बोलूंगा सर इधर देख बदलेगा तो नहीं नहीं बदलूंगा सर पक्का पक्का सर इसको लाक कुत्रेहम देख रेनानेया जी वो दो टके का वेटर घंशाम हमारे खिलाब गभाई देने को तैयार हो गया है उठा लेते हैं साले को अच्डब सर भी अपने बाप की तरह रागला अपने लगा टैंचन नहीं लेने का उसे तो उठा लेंगे लेकिन उसका क्या जो असली फसाद की जड़ है क्या नाम है उसका सीतापती सीतापती बिल्ला जी भाउ साहब तु जा और उठा ले उस दो टके के नाली के कीडे घंशाम को और नान्या तू अपने लॉंडे लेकर जा और उड़ा दे उस सड़क्छा बकील को और वो साला सुवर कौन से गटर में पड़ा है अरे खोल अरे खोल जल्दी खोल अरे खोल ना जले खोल बोल काका वो फोन नहीं उठा रहा है अब जाओ यहां से कॲिए तरण त्व जिस्ता में करते खोला अरे आज कदें अच्छार में किया होगया एक मिट्टिया क्या होगया् क्या होगया डेखता हूं देखता हूं एक सट अच्छा कर gonna क्या यहाय क्या खटारा है आप तु बिचारी को त्याग दो अरे तो एक राब नहीं उति कह आ इस खटारे को कितना एस्तुबाल करोंगी एक आप तो इकाल दो कि आप अब आप तु अबार तो बात करों कि आप स्टार करों एड़ जए अ सकता है जए एलुका है या खुदारा माफ कर या खुदारा माफ कर मेरा मेरा इंसाफ कर या खुदारा माफ कर या खुदारा माफ कर या खुदारा क्यों फंता है समंदर सीने के इक कोहने में क्यों फंता है समंदर सीने के इक कोहने में खाके गर्दिश ख्वाइशें अब आग बहती रोने में आग बहती रोने में या खुदारा माफ कर मेरा मेरा इंसाफ कर या खुदारा माफ कर खुदारा या खुदारा माफ कर लगता है आज सुरज गलत इशा से निकला पटिल सितापदी साब आये हमें मिलने हमारे पुली स्टेशन में वह अरे बोल दिया होता जीब भीजवा देते मैं अठखेली हूं के मूड में नहीं हूं वागने साब आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि मैं यहां क्यूं आया हूं और मैं भी बहुत अच्छे से जानता हूं कि आपको पता है कि सत्या देश्मुके मडर में किसका हाथ है पर आप कुछ करेंगे नहीं आप सरकारी नौकरी बजाने से जादा उस मंत्री की नौकरी बजाते है देखो सितापदी सोच समझ के बात करना तुम मेरे पुलिस टेशन में आके मुझ पर ही तोमत लगा रहे हो और ही सत्या देश्मुक की बात तो खसके लिए है और किसी के साथ उसका पंगा है अच्छा आपका कहने का मतलब है कि शरट जोशी का कोई हाथ नहीं है सत्या देश्मुक के मडर में अरे मंत्री जी मामूली सोचल वर्कर को क्यों मरवाएंगे सही है मामूली थी अगर कोई खास बड़ी होती तो मार डालते है सितापती सोच के बात करने का कहीं बोलतो है देखो इन्वेस्टिकेशन हो रहा है जल से जल कातिल पकड़ा जाएगा अब मुझे एक्स्क्यूज देंगे आप क्या हुआ मैंने के जोग सुनाया जोग ही तो है मतलब ये कब तक तुम एक्स्क्यूज लेते देते रहोगे या कभी तो ये चापलूसी की पीपरी बजाना बंद करो पुलिस की वर्दी में तुम इंस्पेक्टर कम और मंत्री के बंगले के बाहर खड़े हुए गोर्खा नजर आत हो ये वकील ज्यादा बात मत कर अपने अंदर डालेगा और दोगा और दोगा अच्छा है तू असर्ट करने के जुरम में मुझे एंदर डालेगा और धोएगा दोड़ेगा दोगा वर्दी बेचे की तब ना मतलब टेवल नीचे देख क्या है एंट एण गया इ पैसे, क्या है यार वागले साब, आप रिश्वत ले रहे हूं, रिश्वत? वो भी मुझसे, वो भी अजार रुपे, फसा मता मुझे, सिर्फ अजार रुपे की उकात है आपकी, कमाल है, विजिलेंस का आदमी बाहर है, बुलाओ उसको, ये सही नहीं कर रहे है तुछ, बाह असले नर्ष्ट हो जाती है, अबे छोड़ना, मेरे है यार, आगे ना फ्रेंट पेश पर, बन गई आप बार के अटलाइस, मना किया था, मात बोड़ा, इस पचले में मात बोड़ा, मगर नहीं है, समा सेवा का कीड़ा, करती रहे हैं, समा सेवा, वो पर पैटका, सिता पहती, I understand what you are going through right now, यह, thanks, यह, कल टाइम पे पोच जाना, साप को बोलना, चिंता ना करे, मैं कल ग्यारा बजे कोट में पोच जाना, इदर आ, जरा समल के जाना, हाँ, ठीक है, हर क्ओल रोट में पोट में पॉट रहे हैं, हालो, यह, आ तंभी सब ठीक है, हाँ सर जी लला इर की, मतलब, ठीक ही, ठीक ठीक भी को जाकर दलाना के गोड़ाना है, उसको कल क्यारा बढ़े है, हाँ सर जी, अभी जाकर बोल किया है, कि कल ग्यार बजे पुजा नी की, कि आख पर पाटेने जारहा है पूरी खबदी लेख यह करह नेशार है से देख रहे छानिया देख जाले हमारे टुगड़ों पर पढ़ने वाला कुद्दा हमारे उपर भूंके गाप एवाग। काई सेली आखिरबाद क्या है वो साला हराम खूर दीन देल हमारे खिलाब गवाई देने जा रहा है एक काम करें कर दो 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 क्या हुआ कर दो कुछ तो गड़बले शायल इन लोगों को अमरी कोट में गवाई देनी की बाद पता चल गई अब वं दोनों की खेर नी लची अब कुछ प्लियो तू रसो इसे बाहर नी निकलना तरावादा कौल इनो तरावादा कौल इतने सारे लोग राखस्स लोग इनके सामने गिड़ गिड़ाने से कुछ नी होगा वैसे भी हम लोग मरेंगे तो क्यो ना शालों को मार कर मरेंगे ये जिए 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 भाग जिए क्या कर रहहो मोथ का इंतजाम हमरी वुरुन कुट्टों के मामा, मैं इधे देखता हूँ लची हमको माफ कर देना हम तोंको बचाने पाए परवादा करते हैं कि अगले जनम में आदर्शपत्ती सा भी तोंगे तुमारे लिए पर इस जनम के लिए हमको माफ करते हैं का कर रहे हो तुम हमेशा से मेरे लिए आदर्शपत्ती थे और हम यहीं चाहते हैं कि अगले जनम में तुम ही हमको मिलो आदर्शपत्त आदर्शपत्त दर्वादा खोल मैं तो चीर दलूँगा तेरको आदर्शपत्त मैं तुझे माफी देला दूँग चुप चाहब दर्वादा को आरे मामा अता इकनार ना साला इसके आखों के सामने इसका बीवी का गेम बजाता हो देखना है सुअर की ओलाद अगर अमरी लच्ची के खिलाब एक शब्द भी बोलाना तो तेरी आट चॉप क्या रहे भांग भी रखिये तुने आज तुगे आटिनो आट दर्वादा तोड़थ तोड़थ आट आट रहे तुम ना मर्दा ना मर्द चाले खोड़ा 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 थोड़ा यह देख एक परसेंट बर्न है एक परसेंट और वाँ मेरा बेटा तीस परसेंट बर्न है दर्द मैसूस हो रहा है हो रहा है और तु कहता है सिर्फ तीस परसेंट सिर्फ तीस परसेंट हां उसका दर्द मैसूस कर यहां हो रहा है सब जो करना है जिल्दी कर नहीं तो तुझे और तेरे इस अस्पताल को चला दूँगा हंडर्ड परसेंट जाग सर सब ठीक हो जागा मैं बात करता हूं आप आराम से बैठिये काका काका क्या हुआ बाबा को बेटा नहीं रहा तेरा बाबा फके मतकर में हूआ जिन्दा हू अभी अभी बढह भाबा आपाँ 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 तुम्ति एक नदेल कोच्षा संसरो तंदेल कोच्षा जच्षा अवि आपाँ आपकाँ निइब करने सल अविक कॉछन कार्याना अविकाना अअविक्यात स्बाइब थे यह ज़ुद्स छोच्षा संसरो्थ आपच्षा वास्षा और आप आखसे तो मैं आपको काल किदीन ना तेरो को भूला थाना को साथ में कर ना मैं दीन दियाल भाई को भूल क्या है थी हाष शयत्ती अब सीता पथी शुक्ला भूल रहो हुआ अब आपका वेटर अभी तक नहीं पहुंचा नहीं पहुंचा उप्चाशाम कि लापता है हालो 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 है लग लग गई आज़ अज़ अगली बार ख्याल रखियेगा प्रोसीड प्लीज थैंक्यो योर ओनर इस केस की पिछली हरिंग पे मैंने आपसे मौलत मांगी थी कि मैं इस केस से संबंदित कुछ और गवाह और सुबूत पेश करना चाहता हूं आपने मुझे मुझे मौलत दी इसका बहुत-बहुत धन्यवाद मुझे सुबूत और गवाह मिल गए थे आज म जिकल शाम तक वो बिल्कुल सही सलामत था और यही हाल मेरे दूसरे गवाह के साथ हुआ दिन देयाल जो जोशी जी के फार्म हाउस में केर टेकर का काम करता है वो भी गयव है मुझे इस बात का पक्का यकीन है यॉर आउनर कि इन दोनों गवाहों को अदालत में आने से रोका गया है यॉर आउनर मेरा काबिल दोस केस को बटकाने का कोशिश कर रहा है थो सबुत नहीं है तो उटपटांग बातों को जोड़ने का कोशिश कर रहा है जिस दिन दयाल का बात ये कर रहा है, कल रात को साइलिंडर ब्लास्क में उसका मौत हो गया, वहां का पुलिस उसका इंक्वाईरी कर रहा है, ये उसका एफायर है, और गंचाम वाइटर की जो बात की, उसने फर्स्ट एरिंग में गंचाम बोल चुका है, कि ये वाईदेशी लड़की मेरा क्लाइन के साथ अपना मर्जी से गया है, सर रिपोर्ट है, जस्ट गिव सर, गंचाम की पिछली गवाई और इस गवाई में सिर्फ एक फर्क है, वो ये कि आज वो सच बोलने वाला था, बिना किसी डरक है, लेकिन कुछ लोगों को ये ना मन्जूर है, इसलिए उसको गाइब कर दिया है, यही हा, दीन दयाल और सत्या का हुए है, इन दोनों को अपन अपनी जान से आद दोना पड़ा, कैसा ने आए है, ये बड़े लोग सिर्फ ऐसे सच को पसंद करते हैं, जो इनके पक्ष में खड़ा हो, लेकिन अगर कोई सच इनके खलाफ खड़ा हो जाता है, तो उसे निस्तनाबूत कर देते हैं, हमारी जिंदगी अकबार के जैसी है जैसे आज का बार, कल रद्धी हो जाता है न, यूर रॉनर, मेरा काबिल दोस्ट फाइलोसफी की बात कर रहा है, कोल्ड को फाइलोसफी नहीं, ठोश सबूत चाहिए, और ठोश सबूत नहीं है, तो हमारा वग्जाया ना करें, जिन दो केसिस का आप जिकर कर रहे हैं, उनका इस केस के साथ प्राइमेफिसी कोई लेना देना नहीं है, और अगर हो भी, तो वो पुलिस की जिम्मेदारी है, वो इन्वेस्टिगेट कर रही है, और अगर आप के पास कोई ठोश सबूत हो, तो अदालत के सामने पेश कीज यूर ओनर, इसमें एक वीडियो है, इसे मैंने खुट शूट किया है, इसमें मकरन जोशी दीन दयाल की पतनी लच्छी का बलातकार कर रहा है, अंदेरा था, वीडियो साफ नहीं है, लेकिन उन दोनों के बीच में होने वाली बात आप साफ सुन पाएंगे, ये वीडियो म मुझसे पहले मैं चाहता हूं के मकरन जोशी को वेटनिस वॉक्स में हाजर किया जाए, यूर ओनर, मकरन जोशी ऑस्पिटल में है, उनके कार का एक्सिडेंट हुआ, 50 परसेंट वो जल गया, मेडिकल रिपोट है, और चगन पाटेल का देहान्थ हुआ, एहरत की बात ही, इस केस से जुड़े हुए तीन एहम गवाह, या तो गाइब हो गए, या जल गए, या मर गए, यह कोईंसीडेंस नहीं हो सकता, ये एक शळयंतर है, आय अबजेक्ट, आय अबजेक्ट, वार्दात हो रहा है, उसका इस केस के साथ कोई रिलेशिन नहीं है, ये केस को भटक अदालत में पेश किये जाए, मिस्टर सीता पती, कौट ने आपको पहले भी ताकीत की है, कि जो ठोस सुबूत है, उसी को पेश किया जाए, और इधर उधर की दलील करके, कौट को गुमरा करने की कोशिश ना की जाए, ये मकरन जोशी का वीडियो, अदालत में फॉरण प इसमें जो बेबस असा होरत है, वो लच्छी है, और इसके साथ दुशकर्म करने वाला व्यक्ति कोई और नहीं मकरंद जोशी है, वा, वा, ये रहनर, I would like to prize my dear liar friend, sir, is it some piece of cinema, but prove क्या करना चाहते हैं, आखिर में, प्रूव, मतलब अलग अलग किस्सों को, कि अएक बना के जा तक कि एडियो है, बदा से वीडियो है, यू दूग से अनीधिग! Yes, the other aspect of it is the vice, vice is matching my client vice, but sir, vice can be achieved with a cheap mimicry artist sir. Can I request my assistant Anand to come in to witness box? Objection your honor, Anand ka is case se koji taaluk nahi. मैं मानता हूँ कि आनन्द का कोई तालुक नहीं है लेकिन इंट्रस्ट अवराइविंगे दे ट्रूथ अट लिस्ट लेस्ट किविम चैंस पाइशन्स इस वर्चु माइफ्राइन प्लीज प्रोसीड यह सर्कार को खाते हैं यह सरकार को खाते हैं दोनों एक दूसरे को खाते हैं अबजेक्शन यह रॉन यह कोई फिल्म के शूटिंग नहीं चल रही है Mr. Muktu What are you trying to prove? Please come to the point I am coming to the point sir Sita Patish Sar के आवाज निकाल सकता है? Yes I object my lord. यह जो लडगी है पागल है यह अपना रूप सुंदर दिखा कर मुझे बहका रही है मुझे कहती कि मेरा केस लेडो जजास मै तो परिशान हो गया हुआ इसका केस लेकर मुझे केस नहीं लड़ना मुझे नहीं लड़ना मुझे नहीं लड़ना हो गया थांक्यू माइलोड यह मोले का चीप मिमिक्री शो नहीं है अदालत है और एक बहुत गंभीर मामले कुपर कारवाई चल रही है यह बात मेरे काविल दोसको समझनी चाहिए I am really sorry for hurting him. My assistant had a real more, more enthusiasm. I am really sorry about it. But the point is so much, sir, no one can remove anyone's voice. So in that video, sir, the sound of the cheap mimicry artist. My client, Makran Joshi Khan, that video is fake. Video is not fake! I object my lord. Overruled Mr. Seetabati. Adalat यह आदेश देती है कि इस video को forensic laboratory में authentication के लिए बेजा जाए. To end this matter once and for all, इस केस की अगली सुनवाई, अदालत दो दिन के बात करेगी. The court is adjourned. खेरान हूँ, परिशान हूँ, तिरी वे तुकी बातों से मैं बेजार हूँ, यह आलम है जो तनहाई का, ए रंजे असर तेरी ए सुधाई का, ए जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी, ए जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी, तुझ से की है मैंने कितनी गुजारिश, अश्कों से लिखी हर्जी मेरी की खारिज, ए संग दिल, जिन्दगी मानचा, ना कर मुझ से ये दिल लगी, ए जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी, खाहिशों की भीड में दिल धुण्डे है ठीकाना, उम्मीदों की ठपकियों का हो कोई सिरहाना, है हम सफर जिन्दगी साथ चल, मुझ को है अब तेरा बस तेरा अत्वार, है जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी, जिन्दगी से मिलने आया था ताकि गंटाम का कुछ पता चल सके, और साले हाराम खोर को, दाकत के सामने पढ़ जाती है सबकी, सेले पट्टू, पढ़ गए? जोशी को देक, पढ़ गए? माइंड यर थांग, okay? माइंड एवरिधिंग हरु उस दुन तु तुम बड़े शेर वन रहे थे घंचा आमके पीछे पड़ेए को बोलो, बोलो, बोलो बर आभी, आभी पीठे से.. Peter.. Kiran.. बाद करो इसको बार कर दो पड़े यह रहे यह टिप रख ले मैही जादा, क्यादा क्यादा? मेरी सड़जी को आत लगाती सर्जी, क्या हुए? क्याले, मेरी सर्जी को आत लगाती हुए? अरे तुम्हार नारेट पाहन के देशा मुंडी काट डाली के मालुमी क्या? महीं बर्तन गश्ची तुम्लोगों आइसा दोही कि निकी साबुन लगाले की जरुवत नी पड़ी कि वो अमान क्या है? अर्जा संस्क्राइब कर जाएँ अर्जा सुब्स देशा, सर्जी, सर्जी, सर्जी अर्जाब करते है लगाता है, लोगाता है लोगाता है, बड़ार कोई मैर्म मया मेरे तंबी कोई तंबी, होरा यू? my point..thank you, mention not मैरे, मेरे मेरे सितबति जाएँ साड़ी दो help वहां.. खुवीजों ही लग से लग से लग में? साड़ी रधा सर्याद्री लग से चाह क्यों से… बश Gibi वल्ह mm.. काइन्ग Выब भाद लो देष सत्य जह थाठबाद समय वहाई टिया जब जेग, मेडमेदी अब मेंडि़ल कम भेय beautiful इस इस ते दे और दे दे बोच्छों बहाजी, इतनी रात के ठंड में भाहर काई बैठे हो, सोएंगे नहीं का? नेंद कैसे आएगी, पंडे? कल कोड का फैसला है? और मैं जानता हूं कि फैसला क्या होगा? ये स्वाबिमान की लड़ा ये बंडे है, कुछ भी हो जाए, ये हराम के पिल्ले जेल जरूर जाएंगे. वो, वो कैसे भाया जी? पता नहीं, कैसे? मगर जेल जरूर जाएंगे. जेले जरूर जाएंगे. आज माया जॉंसन केस की आखरी सुनवाई है, और इस केस को लेकर आज आम पब्लिक में एक जिग्यासा बनी है. लोग इस फैसले का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं. ये फैसला हमारे भारत में नयाई पालिका की शिष्टी से भी एहन है. आज केस की आखरी सुनवाई है. देखते हैं उर्ट किस करवट बैठता है. Sir please. हमें जो कुछ भी कहना हैं अ झूर्ट में काई हैं. Sir please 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 please. Mr malya you went out willingly with them? No I'm not Samha миya. जैसा की आट और देखा, Ms maya ने कहा हैं. I understand what you're going through maya. I promise you that those rapists will go to jail for a show. Come. Please be seated. Proceed please. Dear Honor, I want to paste this report in front of you. This is a foreign report, which my friends have posted in court. In this report, there is a death of a rat, so it cannot be heard of it. And the second voice is my client, Markran Joshi, but the quality of the video is so bad that it is Markran Joshi, so it cannot be confirmed. All in all, this video is not possible to accept this proof in this case. Let me see. Mr. Sitabati, before the court pronounces judgment, do you have any submissions? Yes, Your Honor. I want to call Salim Shek to the witness box. I am happy. आदालत को अपना पूरा नाम और पेशा बताई है अ मेरा नाम सलीम शेख है और मैं एक मॉडल कोडिनेटर हूँ बोले तो फिल्म अंडिस्ट्री और एड एजिंसी के लिए नए नए लड़कियं सप्लाई करता हूँ अरे भाई गलत मत समझो फिल्म के शूटिंग के काम के लिए ठीक है समझ गये क्या आप सामने बैठी उस लड़की को जानते हैं हां माया इसका पहला एसार में नपूर नहीं दिलवाया था कोई टेलविजीन शो के लिए था हाय माया और प्लीज सौरी जज़ साब कोरट में इसलिए माफी चाहता हूं क्या आप अदालत को बता सकते हैं कि माया कैसी लड़की है अभी अपन क्या बोलेगा साब आप ही देख लो ना बला की खुबसूरत है ऐसा हुसन देख के तो अच्छे अच्छे इंसान का इमान भी डगमगा जाएगा मेरा मतलब यह नहीं है मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि इसका कैरेक्टर कैसा है चरितर कैसा है आपको क्या लगता है माया रूपियों के बदले अपना जिस्म बेश सकती है नहीं नहीं तोब तोबा वकिल साब क्या बोल दिया आपने एक दिन में एक अमिर आत्मी के शादी में लेकर गया था एक एक दिन का वाक्या बताता हूं आपको मैं जुम्मा का दिन था शाम को इसने मेरे को फोन किया सलीम खाना खिलाएगा क्या तीन दिन से मैंने खाना नहीं खाया अगर चाहती नहों सवक्त किसी के साथ भी चली जाती और साल भर का काम कमा लेती आप सोचो साब भूका रहना पसंद किया इसने लेकिन गलत नहीं किया और मैं जहां तक बोल सकता हूं कि माया जिसम फिरोसी जैसा घटिया काम करी नहीं सकती यह वट्डिस आप जा सकते हैं यूर अनर दाद देनी पड़एगी मायरे काविल दोस्की वाकालत की आइसा गवा उन्होंने पेश किया मेरे आख में एकदम हास्वा गया है लेकिन अभी भी सवाल वही रहता है कि माया जी जिस सोसाइटी में रहती वोलो कम्प्लें किया है उसके घर में देर देर रात त इन्होंने तो प्रोस्टिटूशन की परिवाशा ही बदल दी इनके हिसाब से हर वो लड़की जो फैंसी लॉंजरी पैंती है प्रोस्टिटूट है हर वो लड़की जो लेट नाइट पार्टियों में जाती है बचलन है या किसी लड़की को कोई लड़का उसके घर तक छो मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं जो मेरे मुद्धे को बिल्कुल साफ कर दे और ये मुद्धु स्वामी जैसे लोगों की पिछडी सोच का ही नतीजा है जो आज दुनिया भर में लड़कियों को अपना आक्रोश प्रदर्शित करने के लिए ये तरीक आक्तियार करना पड़ रहा है I object, Your Honor इनका इस आर्गिमेंट से ये तो सावित नहीं होता कि माया जी आच्छा चरित्र किये और मायर क्लाइंड मकरन जोशी और नाना पाठील ने इन पर बलात कर किये That's all, Your Honor Any further submissions? No, Your Honor Very well तो फिर अदालत अपना फैसला सुनाती है Your Honor आप अपना फैसला सुना इससे पहले मैं अदालत में कुछ कहना चाहता हूँ एक आम आदमी के ऐसियस से क्योंकि अदालत मेरे लिए मंदर है और कानून की किताबे धर्म गरंगत जब एक लड़की के साथ बलातकार होता है तो सिर्फ उसके जिसम ही नहीं रौदा जाता बल्कि उसकी आत्मा की आत्या की जाती है उसके आत्मसमान को कुछल दिया जाता है बलातकार सिर्फ लड़की का नहीं होता उसके माबाप पूरे परिवार का होता है लड़की जिन्दा तो रहती है पर एक लाश बन कर यूर आउनर हमारे कानून में श्रम्ता के बाद भी वो गुनहगार के दिल में खौफ क्यों नहीं पैदा कर बाता है बताता हूं पर्सो का अखवार है जैसा इसमें एक आदमी ने एक नावालिक लड़की के साथ भलातकार किया था अदालत ने उससे सजा दी है लेकिन कब पच्चीस साल बार मैं और मेरी क्लाइंट माया रेस्टोरेंट में बैठके खा रहे थी उसने मुझे पूचा कि सीता पदी मैं सोच में पढ़के हमें कैचा बाप देता मुझे लगा कि अदालत में आने वाला हर विक्टिम एक मुर्गी के जैसा होता है पहले हम उस मुर्गी को साफ करते है फिर प्यार से उसे हलाल करते है फिर उसके पंखों को नोचा जाता है फिर अपोजीशन अपने भद्दे भौंडे तरीकों से उसके उपर ताने के मसाले डालता है और फिर उसको कानून की धीमी आज के उपर पकने के लिए रख दिया जाता है वो पक्ती रहती है पक्ती रहती है यह है अपना कानून The Chicken Curry Law कानून में समस्या नहीं है योरान, समस्या हमारे सिस्टम में है, हमारे सिस्टम में एक गुनागार को बेगुनाः साबित करना बहुत आसाल, लेकिन एक बेगुनाः को बेगुनाः साबित करना, इंपॉस्टि, मैं आप से पूछता हूँ, क्या तुम कभी अपनी मा बहन या जवान बेटी से पूछोगे कि फैंसी लॉंच्री पहन कर आज वो किस कस्टमर को रिजाने जा रही है हाँ यह अधालत आपकी भावनाओं की गदर करती है मैलाओं के प्रती आपके जो विचार है उसकी प्रशंसा भी करती है लेकिन यह अधालत है और अधालत में फैसले भावनाओं के बहाव में आकर नहीं किये जाते ठोस सुबूत और गवाओं की गवाई पे होते हैं मिस्ट माया जॉंसन पे मिस्टर मुथ्थू ने आरोप लगाया है कि वो एक कमर्शल सेक्स वरकर है लेकिन इस बात का एविडिन्स कोर्ट के सामने नहीं आया है इसी लिए इम्मॉरल ट्राफिक आक्ट नाइटीन फिफ्टी सिक्स के तहर्ट उनके उपर ये चार्ज स्टैंड नहीं करता दे कॉर्ट इस कन्विंस्ट अच्छी तरह जानती और पैचानती थी और अपनी मर्जी से उनके साथ गई थी और जब ये कथित रेप हो रहा था तो वो सेमी कॉंशियस थी ड्रग्स की वज़े से लिहाजा ये अदालत मिस्टर माकरन जोशी और नाना पार्टिल को शक की बिला पर बलातकार के इल्जाम से बाइज़त बरी करती है साथ में पुलिस को ये आदेश देती है कि मिस माया जॉंसन की एक थरव और डीटेल मेडिकल एग्जामिनेशन हो ये जानने के लिए कि क्या वो एक हैबिच्वल ड्रग यूजर है या नहीं और अगर हो तो उन पर योग्य कारवाई की जाए जिरा के दौरान मिस्टर मुथ्व ने ये इल्जाम लगाया है कि रेप का चार्ज एक आफ्ट थॉट था ये जानबूज के काईदे को ट्विस्ट करके लगाया गया था इनके क्लाएंट से पैसे एंटने के लिए ब्लैकमेल करने के लिए और भी तो फाल चार्जेस इन अनधर कॉर्ट विदिन दे लॉफ लिमिटेश्ट मिस्टर माकरन जोशी और मिस्टर नाना पातिल यॉर फ्री तो गो इस केस इस क्लोस्ट प्रॉट इस अचर्ट अट्टू, कुछ कर दिया तूने अकिल साइब, थैंक यू कुछ करें यूओ है थ करेंग यूच करेंग है युद यूव सबस् Afghanistan को मों रख तÁंनी जैसा केज एस मेरे हैं पनी कानून विवस्ता और सविधान पर बूरा भो उसा है कम्सोर जूटा केस था मेरे बच्चे ऐसा घिनोन काम कभी कर ही नहीं सकते हैं और आज जो है कोर्ट में साबीत भी हो गया है मंत्री जी बाद आई हो कि फेक्स मैच जीतने के लिए कि एक बात बता जोशी यह जो लॉंडा है तुमारी अपनी मेहनत है या किसी और का प्रसाद नहीं मेरे को डाउट इसलिए पूछ रहा हूँ तुमारे उपर नहीं तुमारी बीबी पर अरे कहीं ऐसा हो कि उसने इस हरामी को पैदा करने के लिए किसी बावा अवा का ले लिया हो आशिरवार इसको समझा दे बाबा ए मक्या मैं बोलता हूँ इसका डी एने टेस्ट करा फर्जी निकलेगा नकली जोशी यह फर्जी है नकली जोशी एक वकील के ऊपर मीडिया के सामने कोट प्रमाइसित में हाथ उठाने का मतलब जानता है यह चल साला सेक्शन 3 52 चे मैने गली अंदर जाएगा यह चुट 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 तेरा मंत्री बाप भी तुझे नहीं बचा पाएगा कुट्रिया साल्या हाथ यह चुट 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 अगर मैं चाहूं ना, तो किड़े की तरह तुझे मसल कर रख दूगा गन हाथ में लेने से कुई मर्द नहीं हो जाता है गोली चलाने के लिए खुर्दा चाहिए नपुन्सक्क चलाए पट्टो प्रोधार भवति संवोह संवोहार सुरुति भ्रमह सुरुति धंशार उद्धिनाशो उद्धिनाशार प्रणश्यती सुरुति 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 तेरे बाप ने अगर तुझे कीता पड़ाई होती नाथ तो तेरी ये नौबत नहीं आती मैने कहता तुसे कि तेरा घुस्सा ही तेरा नाश करेगा कि अच्छल मैं कर दो надी नाश प्रिस्टि मैं सुरुति सुर्ट गल सुर्ट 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 सुर्ण लिए रिवे विए अरे अरे बंदु लखा प्लाइब क्या करें रो मिरा का मरते तू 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 ताहि तू अला छुडेल बूलतो है जो जाओ सब लोग खेलो जाओ खेलो जाओ खेलो स्कूज मी येस मुझे मिस्माय समिलना था आप दो मिनिट बैठी है मैं बस उनको भुला के लाती हूँ जा ताइला बोलो नान ताइ तुमाला भी टाइला कोनी तरी आलेला है तु जा में एते हैं थांक्यू खु जा भी तुमाए तुमाए थटर प्लular स्ट्रशवर प्रसे चाविध मिलान त। स्थांट तूमाय तुमाय डुमाए अस्ट क्या सुप्टोर्श स्ट्थ खेली करता का थेजिए मेर कर दो रैक्त प्राद से लिए प्यावी है。 मेर का दो रूप जाए वीटिम? कि क कि अचान थे प्षाव की अच्ग केज़ है? यज्यू रखेशी हैं जाय थे उेस इजू रवार्ट एफ जाया है? प्रवेश्ट इसाल सलाव जोल कि अड़ ऑपी अवार्ट थैजु तॉ प्रव म्याव्ट यूटर विव थे फिर लास चॉशने चाहर शेर लास्ड़त लास्टोर्टीं यह जो, अगर देने, शामी. किसी ने सच ही कहा है, कि कर्म का चगर किसी को नहीं बख्षता. यह बड़े अफसोस की बात है, कि माया को न्याय दिलाने की खातिर, सीता पती को अपनी, जान का दाव खेलना पड़ा. क्योंकि सीता पती जानता था, कि सब्भ्यता और सौभी मांग की खीमत, चांद से कहीं ज्यादा होती है. पर सीता पती मरकर भी जिन्दा रहते हैं, हमारे ख्यालों में, सच्चे इंसानी जज़बातों में. क्योंकि सीता पती कभी मर नहीं सकते, सीधापती मरा नहीं करते तो नहीं दो दो नहीं किया जो मिलके तुम से हुआ कोई दर्द है जो की छे रिष्टे ये दिल की से छे है इतने कुँ पास चलती है सास ते डाले बास ओडे चलो देरी ही ओडे नहीं दिल पे जोर कोई दोर हमको जोडे दिल पे लिखा जिसको तुम ऐसी आयत हो सजदा तुम ही मेरा तुम ही इबादत हो हो राहत हो बरकत हो जीने की चाहत हो छोड़ू तुमे कैसे तुम मेरी आदत हो महकी हवाओं में चारों दिशाओं में अब दो दुआओं में तुम हो इस नाम दूँ मैं क्या जो मिलके तुम से हुआ कोई दर्द है जो खीचे रिश्टे ये दिल के से चे है इतने कुपास चलती है सास ते डाले बास ओरे चल तेरी ही औरे नहीं दिल पे जोरे कोई डोरे हमको जोरे है इतने कुपास चलती है सास ते डाले बास ओरे चलती ही औरे नहीं दिल पे जोरे कोई डोरे हमको जोरे